नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपनी यूटूब चैनल टेज सुरज दोस्तों आज की वेडियो में हम बात करने वाले हैं रियल्मी P1 Speed 5G फोन में कीबोर्ड में अपनी फोटो कैसे लगाएं तो गाइज आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को आउन करना हुआ गाइज आप अपने फोन की शेटिंग को आउन करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटाफिश ओपन हो जाएगा आप यहां से थोड़ा सा स्कूल अप करेंगे आपको देखें यहां पर नीचे एक आपसन मिल जाएगा अडिशनल शेटिंग का आपसन आप इस पर क्लिक करना उसके बाद आपको देखें कुछ इस प्रकार का इंटाफिश ओपन होगा आप देख सकते हो यहां पर की बोर्ड और इंपुट का आपसन है आप इस पर क्लिक करना आपको first number पर मिल जाएगा current keyword जो कि आप इसमें अपनी keyword की language को change कर सकते हो आप इसमें हिंदी, English या फिर आपको जो भाषा आड करने आप यहां से आड कर सकते हो तो चलिए हम आते बैग यहां से आपको देख सकते हो manage keyword का आपसन है आप theme वाले option पर क्लिक करना आपकी keyword में कुछ इस प्रकार की theme मिल जाएगी जो कि realme के तरफ से बिलकुली free है तो चलिए आपको यहां पर देखे आप यहां से demo भी कर सकते हो उस पर क्लिक करके आप यहां से black या white में convert कर सकते हो तो उसके बाद आपको देखे यहां पर प्लश का option है आप प्लश वाले option पर क्लिक करना और आप यहां से अपने album में जाकर आप अपनी photo को select कर सकते हो चलिए हम यहां से अपनी photo को select करते हैं यह है हमारा keyboard का size आप यहां से छोटा या बड़ा कर सकते हो आपने keyboard की site में यहां पर click करना उसके बाद यहां से आप nest कर दीजीगा आप देख सकते हो हमारी keyboard में photo लग गई है तो जैसे कि guys हमारा photo यहां पर हलका से show हो रहा है तो उसको यहां से हम brightness को बढ़ाएंगे हम जैसे यहां से अपने phone की brightness को बढ़ाएंगे आप देख सकते हो हमारा photo उतना हिश low और high quality में देखेगा आपको जैसे यहां पर पसंद हो आप वहां से use कर सकते हो और यहां से आप done कर दीजीगा तो चलिए हम आपको demo कराते हैं हमारा जो keyboard में photo लगा है या नहीं लगा है उसके लिए हम आगा हैं बैक हम यहां से किछी भी हम यहां पर देखें हम आपके setting में search करेंगे आप नीचे हमारे keyboard में photo देख सकते हो हमारे keyboard में photo लग गई है तो guys आप भी अपनी phone में कुछ इस प्रकार से keyboard में अपनी photo लगाना चाहते हो तो आप लगा शकते हो I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो like और channel को subscribe जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन next topic, next video तब तक के लिए bye, take it